एटा में ठंड का कहर बढ़ता ही जा रहा है, जहां न्यूनतम तापमान कल की अपेक्षा एक डिग्री गिरकर चार डिग्री सेल्सियस पर पहुंच गया। भीषण सर्दी और गलन से दिनचर्या पूरी तरह से प्रभावित हुई, जिससे ठंड की वजह से कई लोगों की मौत भी हो गई है। वहीं शीतलहर में रैन बसेरे के बाहर लोग अलाव जलाकर राहत पाने की कोशिश कर रहे हैं। स्कूली छात्र और मोटरसाइकिल रोडवेज चालकों को भी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, जहां घना कोहरा होने के कारण कुछ दिखाई नहीं दे रहा।